आज मेरे यूट्यूब चैनल पर है चार तरह के ढोकले की रेसिपी आपकी सुबह या फिर शाम की भूख के लिए। इसमें से दो रेसिपीज़ में हमने फर्मेंटेशन किया है और दो रेसिपी में हमने फर्मेंटेशन नहीं किया है और एक तो बिल्कुल ही इंस्टेंट है। तो चलिए रेसिपीज़ को हम शुरू करते हैं। तो रेसिपी शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ढोकला और खमन बहुत अलग होता है। खमन आपका जो बनता है बिल्कुल बेसन से और ढोकला होता है एक कॉम्बिनेशन राइस और दाल का। Depending upon the recipe rice और दाल का प्रोपोर्शन और राइस और दाल के टाइप चेंज होते रहते हैं। तो पहला है हमारा खट्टा ढोकला। तो यहाँ पर हमने कुछ दाल और चावल को सोक कर दिया था मेथी दाना के साथ और इसे चार से पाँच घंटे के बाद इसे हम जो पानी है स्ट्रेन ऑफ कर देंगे और इसे हम पीस लेंगे। पीसने के टाइम पे आपको इसमें खट्टा दही ऐड करना है, वो प्रेफर्ड है क्योंकि ये खट्टा ढोकला है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी ऐड किया है और खट्टा दही ऐड करने से जो फर्मेंटेशन है काफ़ी अच्छा होता है। तो इसे हम चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ देंगे। अगर आपके यहाँ पर टेम्परेचर कम है तो थोड़ा टाइम बढ़ा दीजिए। देखिए कितना बढ़िया फर्मेंट फर्मेंट हुआ है हमारा जो बैटर है वो। फिर इसमें हम ऐड कर देंगे हींग, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा अजवाइन, अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट और इसमें ऐड करेंगे धनिया पत्ता और यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे। थोड़ा सा पानी अगर आपको लग रहा है तो आप ऐड कर दीजिए, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। इस तरह की आपकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी। तो तब तो हम प्रिपेयर कर लेते हैं हमारा स्टीमर। आपको कोई अलग से स्टीमर की ज़रूरत नहीं है, आप नॉर्मली अपना जो कढ़ाई के अंदर पानी डाल के एक स्टैंड करा के छोड़ सकते हैं। बस इसमें ऐड करेंगे सोडा और थोड़ा सा पानी। इसको बहुत देर तक फिर आप ना रखें, तुरंत इसे चढ़ा दें गैस के ऊपर। थोड़ा सा हमने कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किया है और धनिया पत्ता ऐड किया है, क्योंकि हमें जो ये वाला ढोकला है आप अगर बिना तड़का दिए भी अगर इसे खाएंगे, बिना छौंक के भी खाएंगे तो काफ़ी स्वाद लगता है। तो पहले ही हमने इसे सुंदर बना दिया है। थोड़ा सा इसे हम ऑयल से ब्रश कर देंगे और आप इसे चटनी के साथ ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। दूसरा है हमारा सैंडविच ढोकला। ये आपको बहुत ही दुकानों में मिलता है, हमें लगता है कि बहुत फैंसी सा है, बहुत डिफिकल्ट बनाना, बट ये एक्चुअली बहुत आसान है। आपको यहाँ पर सिर्फ उड़द दाल लेनी है और चावल लेना है, क्योंकि हमें जो बैटर है वाइट रखना है। फिर हम इस दाल और चावल को सोक कर लेंगे और इसके बाद जैसे ही हमारा दाल चावल सोक हो जाएगा, थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे पीस लेंगे। आपका बैटर का थोड़ा इसमें रानी रहेगा, इसे हम छः से सात घंटे के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद इस बैटर को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। वन थर्ड पार्ट में हम धनिया की चटनी ऐड करेंगे और बाकी पार्ट में थोड़ा सा ऑयल, नमक और थोड़ा सा सोडा ऐड कर देंगे। अब एक स्टीमर प्रिपेयर करेंगे, एक प्लेट को हम ग्रीस करेंगे और उसके अंदर ऐड कर देंगे हमारा वाइट वाला बैटर। इसे हम ढककर हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इसे हम स्टीम करेंगे। फिर ऐड कर देंगे ग्रीन बैटर, उसे भी हम ऐड करके पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर छोड़ देंगे और जो लास्ट बैटर रहेगा उसे हम दस मिनट के लिए हाई फ्लेम पर छोड़ देंगे। फिर जैसे ही ठंडा हो जाएगा इसे कट कर लेंगे और एक नॉर्मल तड़का प्रिपेयर करेंगे, जहाँ पर हमने लिया है ऑयल, उसमें ऐड कर दिया है हमने मस्टर्ड सीड्स, सेसमे सीड्स, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च और इसमें हम ढोकला ऐड कर देंगे। अच्छे से इसे बस मिक्स कर दीजिए, धनिया पत्ता ऐड कीजिए, आपका सैंडविच ढोकला हो गया रेडी। आपकी चाय के साथ ये आपका सेकंड ऑप्शन था खाने के लिए। थर्ड है हमारा लाइव ढोकला। अब लाइव ढोकला की खासियत ये है कि यहाँ पर कोई फर्मेंटेशन रिक्वायर्ड नहीं है और इसे लाइव ढोकला इसलिए कहते हैं क्योंकि आपको ये शादियों में लाइव बनता हुआ दिखाई देता है। तो बस यहाँ पर जैसे आपको वीडियो में दिखाई दिया है, हमने वही राइस और जो दालें हैं उनको हमने मिक्स कर लिया है, उसे हम वॉश कर लेंगे अच्छे से और इसे हम सोक कर देंगे। इस ढोकले को भी आप बिना किसी तड़के के आप एंजॉय कर सकते हैं। तो जैसे हमारे सोक हो गया, इसे हम ब्लेंडिंग जार में ऐड कर देंगे। ऐड कर देंगे थोड़ा सा हरी मिर्च आपके स्वाद के हिसाब से आप एक या दो जो भी ऐड कर सकते हैं। खट्टा दही और अदरक हमने डाल दिया है, इसे पीस लिया है और एक बोल में ट्रांसफ़र कर देंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे हम थोड़ा सा और पानी ताकि जो इसकी कंसिस्टेंसी प्रॉपर हो जाए एकदम। इस तरह से आपको ये बैटर रहेगा इसका। धनिया पत्ता ऐड कर देंगे, थोड़ा सा हल्दी ऐड करेंगे और नमक स्वाद अनुसार इसमें ऐड कर देंगे हम। थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल ऐड करने से जो ढोकला है आपका काफ़ी सॉफ्ट बनता है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर एक हम कढ़ाई में लेंगे पानी और स्टीमर प्रिपेयर करेंगे। हम प्लेट को करेंगे ग्रीस और हमारा जो बैटर है उसे ऐड करने से पहले इसमें हम थोड़ा सा इनो और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छे से चला लेंगे। आपको ध्यान रखना है कि आपको बहुत देर तक इसे नहीं छोड़ना है इनो ऐड करने के बाद। बस धनिया पत्ता इस पर ऐड कर देंगे, थोड़ा सी कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे क्योंकि अगेन हम इसमें कोई टेम्परिंग नहीं करने वाले हैं तो पहले से ही सुंदर हो जाएगा ये। इसे हम ढककर स्टीम कर लेंगे 12 से 15 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर और आप चक्कू से चेक कर सकते हैं कि ये पका है या नहीं पका है। थोड़ा सा ऑयल ब्रश कर लेंगे क्योंकि हम टेम्परिंग नहीं कर रहे हैं कोई इसके साथ। बस इसे एंजॉय कर सकते हैं आप शेज़वान चटनी या गार्लिक चटनी के साथ और थोड़ा सा ऑयल कच्चा यूज़ करें साथ में। चलते हैं फोर्थ वाला, सबसे आसान और सबसे इंस्टेंट वाला हमारा सूजी वाला ढोकला है ये, क्योंकि इसमें ना हम कोई राइस ऐड कर रहे हैं, ना कोई चावल ऐड कर रहे हैं, कुछ हमें ना भिगोने की ज़रूरत है, ना कुछ हमें फर्मेंट करने की ज़रूरत है। जो वीडियो में आपको दिखाया गया चीज़ें, बस इसे ऐड करें और इसे 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। फिर जैसे ये थोड़ा आपका जो सूजी फूल जाएगी, उसके बाद जो भी सब्जियां आपको इसमें ऐड करनी है आप इसमें ऐड कर दीजिए। मैंने यहाँ पर ऐड किया है गाजर और धनिया पत्ता, हरी मिर्च, अदरक, थोड़ा सा ऑयल ऐड किया ताकि ढोकला जो है सॉफ्ट बने। और इसे हम बस छोड़ देंगे पाँच से सात मिनट के लिए। थोड़ा सा पानी ऐड कर दें क्योंकि जो सूजी है वो पानी सोख लेती है। एक स्टीमर प्रिपेयर कर लेंगे हम और उसमें ऐड कर देंगे हमारा ढोकला। थोड़ा सा उसमें इनो ऐड कर दें ताकि वो फूल जाए अच्छे से और बस इसे मिक्स कर लेंगे। इनो ऐड करने के बाद इसे ज़्यादा देर तक ना रखें, बस ढककर इसे पका लेंगे हम पंद्रह से अठारह मिनट के लिए और आपका ढोकला जो है वो रेडी हो गया है। जैसे ठंडा हो जाएगा इसे हम कट कर लेंगे और एक तड़का प्रिपेयर करेंगे। यहाँ पर हमने लिया है ऑयल, उसमें ऐड कर दिया है हींग, मस्टर्ड सीड्स, सेसमे सीड्स, हरी मिर्च और कड़ी पत्ता। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा जो ढोकला है उसे ऐड कर देंगे इसमें। और बस आपका इंस्टेंट ढोकला बनके रेडी हो गया है। ऐसी रेसिपीज़ के लिए फॉलो करें एंड ज़रूर ट्राई करें। एंजॉय।